हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-10 का Lesson थर्ड पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे मध्यकालीन नगरीकरण के अध्ययन संबंधित विचारधाराओं के बारे में। मध्यकाल के अंदर में नगरों का विकास किस प्रकार से हुआ, नगरीकरण किस तरह से विस्तृत हुआ, किस तरह से विकास किया, किस तरह से फैला, उसको लेकर अलग-अलग इतिहासकारों का क्या दृष्टिकोण है, क्या विचारधारा है, क्या धारणाएं हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। चैप्टर तो इंपॉर्टेंट है, इसमें से दो क्वेश्चन बनकर आते हैं पूरे चैप्टर के अंदर में से। दोनों क्वेश्चन क्या रहते हैं, तो पहला तो क्वेश्चन ये रहता है कि यूरोप के नगरों का विकास किस प्रकार से हुआ मध्यकाल के अंदर में, यूरोप के नगर किस प्रकार के थे और उनके इतिहासकारों का क्या मानना है नगरों को लेकर। पहला क्वेश्चन ये रहता है यूरोप के संदर्भ में। दूसरा क्वेश्चन रहता है भारत के संदर्भ में कि भारत के नगरों का मध्यकाल में किस तरह से विकास हुआ और इतिहासकारों का क्या दृष्टिकोण है, उसको बताइए। तो इस तरह से दो क्वेश्चन बनकर आते हैं, दोनों क्वेश्चंस को हम पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे और अच्छे नंबर लाने की कोशिश करेंगे अच्छे पढ़ने के बाद। यहाँ पे दोस्तों एक रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी व्यूवर्स से जो भी देख रहे हैं, अपना नोटबुक साथ में लेकर बैठें, जिससे जो भी मैं पॉइंट्स बताऊं आपको, आप उसको नोट डाउन कर सकें। अगर आपको जो स्क्रीन पे पीडीएफ दिख रही है, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप डायरेक्टली हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगा। एंड फ्रेंड्स, यहाँ पे एक रिक्वेस्ट और करूँगा, जो भी व्यूवर्स देख रहे हैं, अगर आपको इस वीडियो से बेनिफिट मिल रहा है, आपको लगता है कि थोड़ा सा भी आपके लिए हेल्प कर रही है वीडियो, तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, जिससे आपके एक एक सब्सक्राइब करने से, एक एक लाइक करने से, एक एक कमेंट करने से हमें मोटिवेशन मिलता है, ठीक है, हम और ज़्यादा मेहनत करते हैं और अच्छे से वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं, अपने आप को इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं। तो सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों से भी करवाएं। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या बनकर आता है, तो दो तरह के क्वेश्चन बनकर आते हैं। पहला तो आ गया यूरोप के संदर्भ में कि और दूसरा भारत के संदर्भ में। क्वेश्चन दोनों के अंदर में सेम ही रहता है कि मध्यकालीन जो पूरा टाइम पीरियड था उस समय पर नगरों का विकास किस प्रकार से हुआ, ठीक है, और जब हम उसको स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, तो उसको उसके रिलेटेड जो इतिहासकार जिनको भी हम स्टडी कर रहे हैं, जिन्होंने मध्यकालीन टाइम पीरियड के नगरों के बारे में लिखा है, ठीक है, तो उस समय की विचारधारा क्या थी इतिहासकारों की, क्या मानना था। अब देखो सब इतिहासकारों का एक जैसा सोच तो होगा नहीं, कुछ कुछ और कह रहे होंगे, कोई कुछ और कह रहा होगा, तो उनके बारे में पढ़ना है कि उनका क्या मानना था यूरोप के संदर्भ में और भारत के संदर्भ में। इस चैप्टर में दो ही क्वेश्चन बनते हैं। पहले हम बात करते हैं यूरोप के संदर्भ में मध्यकालीन नगरों की धारणा, ठीक है, कि यूरोप के संदर्भ में क्या है। तो यहाँ पे मैक्स वेबर जैसे जो इतिहासकार थे उनका मानना था कि नगरों को उत्पादन केंद्रों के रूप में देखा गया। अब उत्पादन केंद्र क्या होते हैं, जहां पर कोई भी चीज़ की पैदावार, प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा मात्रा में हो। अब प्रोडक्शन देखो, आपको मैंने जो MHI-01 पढ़ा रहा था अभी कुछ दिन पहले, तो उसके अंदर में मैक्स वेबर के मैंने पूरा बायोग्राफी की तरह से बताया था कि मैक्स वेबर की क्या धारणा थी नगरों को लेकर, ठीक है। तो मैक्स वेबर की धारणा के अंदर में हमने पढ़ा था, सामंतवाद वाले चैप्टर के अंदर में हमने मैक्स वेबर के बारे में पढ़ा था। उत्पादन केंद्रों के रूप में क्या, तो जो नगर होते थे ना, आरंभिक नगर जो थे, प्रारंभिक आरंभिक नगर जो थे, वो सिर्फ उत्पादन अपने निजी स्वार्थ के लिए करते थे। निजी स्वार्थ मतलब क्या होता है कि इतना कि जितना से उनका पेट भर सके, इतना नहीं होता था कि भाई जब खा भी लिया और बेच भी दिया, इस तरह से नहीं होता था। पर जब मध्यकालीन टाइम पीरियड में आते हैं, जब मध्यकालीन टाइम पीरियड की ओर बढ़ते हैं लोग, तो क्या होने लगा कि उनकी उत्पादन की जो पावर थी ना वो बढ़ती चली गई। रीज़न क्या था, तो तकनीकी परिवर्तन आ रहा था। तकनीक में परिवर्तन आ रहा था, जहाँ पे एक खेत से 10 किलो अनाज उगना था वहाँ पे 40 किलो उगने लगा, तो 30 किलो तो एक्स्ट्रा हुआ ना, 10 किलो ये आदमी खा रहा तो 30 किलो को करेगा क्या, तो क्या किया जाने लगा, मार्केट में बेचा जाने लगा, बाजारों में बेचा जाने लगा, जिसके कारण से, जो उस पूरे प्रोसेस के कारण से नगरों को उत्पादन केंद्रों के रूप में देखा गया। उत्पादन मतलब जहाँ पे प्रोडक्शन हो रहा हो, ठीक है, समझ में आता है। दूसरा पॉइंट ये रहता है कि मध्यकालीन नगर पश्चिम में पूंजीवाद के विकास का प्रत्यक्ष स्थल बने। अब देखो पूंजीवाद क्या होता है, कैपिटलिज्म, जहां पे पैसे का लेन देन हो, पूरी तरह से निजी उद्योगपतियों का दबदबा हो, जहां पे जो प्राइवेट इंडस्ट्रीज का दबदबा हो। अब देखो जो नगर थे ना, जहां पे नगर जैसे जैसे बस बस रहे थे तो वहां पे व्यापार का शुरुआत हो रहा था, वहां पे उत्पादन केंद्रों का विकसित किया जा रहा था, रोजगार विकसित हो रहे थे, तो नए नए तरह के पूंजीवादी अवसर मिल रहे थे और पूंजीवाद का, कैपिटलिज्म का विकास होते हुए देखा गया मध्यकालीन पश्चिम नगरों को, ठीक है, जो पश्चिम के नगर थे उसको पूंजीवादी विकास के तौर पर देखा गया, उनके स्थल के तौर पे देखा गया जहां पे पूंजीवाद को विकास हो रहा था। हेनरी पिनेर के द्वारा यह कहा गया मध्यकालीन नगरों की प्रधानता जो थी लंबी दूरी व्यापार को सामाजिक परिवर्तन के साधन के रूप में देखते हैं। अब देखो जो लंबी दूरी से व्यापार किया जाता था ना एक जगह से दूसरी जगह, तो उसके अंदर में क्या हुआ, सामाजिक परिवर्तन आया। सामाजिक परिवर्तन किस प्रकार से, देखो मान लो एक व्यापारी है जो कलकत्ता से चलकर दिल्ली आया, तो उसकी कुछ कल्चर होंगे, ठीक है, वो दिल्ली में आया तो उसने कुछ अपना कल्चर यहाँ पे सिखाया। व्यापारी कई बार क्या होता था कि वो अपना सामान बेचने के लिए भी आता था और यहाँ से सामान खरीदने के लिए भी आता था। तो यहाँ से अगर कुछ खरीद के लेके जा रहा है तो वो क्या होगा, वो यहाँ का कुछ कल्चर सीख कर गया, वहाँ पर उसने सिखाया, वहाँ का कुछ यहाँ पर आकर बताया। तो इस तरह से क्या होता था, सामाजिक परिवर्तन का कारण बनता था, समाज के अंदर परिवर्तन भी आता था, जनसंख्या परिवर्तन भी देखा जाता था। अब कई बार क्या होता था, व्यापारी सब आते थे और एक ही जगह रुक जाते थे, तो क्या होता था उससे जनसंख्या में भी परिवर्तन होता था, एक जगह की जनसंख्या में भी परिवर्तन का कारण देखा गया, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हम साथ साथ देखते हैं कि ग्यारहवीं शताब्दी के बाद पश्चिमी यूरोप में व्यापारिक उन्नति के साथ साथ यूरोपीय नगरों का उद्भव हुआ। अब देखो ग्यारहवीं शताब्दी में जैसे पश्चिमी यूरोप की हम बात करते हैं तो व्यापारिक उन्नति होने लगता है। व्यापारिक उन्नति किस प्रकार से, देखो अब नगरों को उत्पादन केंद्रों के रूप में हम जब देख रहे हैं, जहां पे जो नगर है, जो शहर है, वो प्रोडक्शन केंद्र के तौर पे बन रहे हैं, जहाँ पे प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है, वहाँ पे पूंजीवादी का विकास हो रहा है, लंबी दूरी का व्यापार का साधन बन रहा जा रहा है, वो प्रधानता उसको लीड कर रहा है, जहां पे लंबी दूरी का व्यापार संभव हो पा रहा है। तो उसके कारण से क्या हुआ, व्यापारिक उन्नति देखा गया कि यहाँ पे व्यापारिक उन्नति हो रही है, व्यापार प्रोग्रेस कर रहा है, बहुत तेजी से बढ़ रहा है। यूरोपीय नगरों का व्यापारिक उन्नति के तौर पर विकसित हुआ, उद्भव हुआ, यहाँ पे ये माना जाता है। यहाँ पे फर्नांड ब्लड करके एक आते हैं, इतिहासकार होते हैं जो, ठीक है, जिनके द्वारा, ठीक है, फर्नाड के द्वारा यहाँ पे ना तीन नगरों को तीन भागों में बांटा गया, तीन बुनियादी प्रकार के नगर के रूप में उन्होंने बताया। पहले के अंदर में हम कहते हैं मुक्त नगर, दूसरे में आ जाता है आरक्षित नगर और तीसरे में अधीनस्थ नगर, ठीक है। अब तीनों होते क्या है, देखो जब क्वेश्चन आपका बनकर आए ना, यूरोप में मध्यकालीन नगरों की धारणा को समझाइए, अलग अलग इतिहासकारों के नजरिए को बताइए, तो आप क्या करोगे, जितने भी पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ ना उन पॉइंट्स को लिखोगे, उसको एक्सप्लेन करोगे, ठीक है। ये सारा जो पॉइंट्स आपके बुक से ही लिया गया, IGNOU की जो बुक है आपकी ना उसी में से लिया गया, कोई एक्स्ट्रा नहीं है। कुछ पॉइंट्स कम कर दिए गए हैं भले ही, पर वहीं से लिया गया जिससे आपको पॉइंट्स को समझ में आए। और यहाँ पे वीडियो को मैं थोड़ा सा रोक कर आपको एक सजेशन दूंगा जरूर सभी स्टूडेंट्स को जिनके पास भी MHI-10 है, ठीक है, क्योंकि MHI-10 one of the toughest book है, आप इसको मान के चलो one of the lengthiest book है, क्योंकि इसके अंदर में जो टाइम पीरियड हम कवर करते हैं ना, एक बहुत लंबा टाइम पीरियड कवर करते हैं। आप ना पहला चैप्टर खोल लो और आखिरी चैप्टर खोल लो, दोनों के क्वेश्चंस आपको एकदम सेम मिलेंगे। अगर आपने अच्छे से स्टडी नहीं किया, ठीक है, तो आपको समझ में नहीं आने वाला है। ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स की बैक आती है MHI-10 के अंदर में ही आती है। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर कहीं समझ में नहीं आता है तो कमेंट करके पूछें। अगर आप डायरेक्टली मुझसे जुड़ना चाहते हैं, मुझसे कॉल पे बात करना चाहते हैं, कुछ डाउट अपना सॉल्व करना चाहते हैं तो कमेंट करें, मैं व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से मुझसे पूछ सकते हैं, टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, फेसबुक पे पूछ सकते हैं, किसी भी सोशल मीडिया पे पूछ सकते हैं। बट सब्सक्राइब जरूर करें जिससे हमें भी मोटिवेशन मिले, हम भी आगे बढ़ सकें। अब देखो हम वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। फर्नाड के अनुसार यहाँ पे क्या कहा गया कि जो नगर है, नगरों का जो विकास हुआ वो तीन क्रमों में बांट दिया कि तीन तरह के वो विकासों को देखते हैं नगरों का। अब देखो धीरे धीरे तरक्की हो रहा है तो उन्होंने तीन पार्टों में नगरों को देखा। एक तो कहा गया मुक्त नगर, ठीक है, जिसे हम फ्री नगर के तौर पर देखते हैं, आरक्षित नगर और अधीनस्थ नगर। अब तीनों होते क्या है, ठीक है, अब तीनों होते क्या है, एक एक करके हम इसको समझते हैं। देखो मुक्त नगर क्या होता है, जिसका आंतरिक भूभाग और बाहर का जो भी हो ना वो दोनों सेम होता है और मिश्रित होता है, मतलब मिक्स कॉम्बिनेशन चलता है, ठीक है, अंदर बाहर एक जैसा होता है, ऐसा नहीं रहता कि अंदर में कुछ और है बाहर में कुछ और है। पर इसका उदाहरण मुक्त नगर के उदाहरण पर ग्रीस और रोम को माना जाता है कि ये मुक्त नगर थे। इनके ऊपर जो कब्जा होता था वो ज़्यादातर किसानों का होता था, सत्ता पे जो अधिकार होता था किसानों का होता था, जो मुक्त नगरों पे दबदबा होता था जो होता था वो किसानों का होता था। यहाँ पे किसान प्रथा को ज़्यादा तेजी मिलती है, यहाँ पे किसानों को ज़्यादा महत्व दिया गया, ठीक है। तो मुक्त नगरों के अंदर में किसानों का दबदबा था, मतलब किसानों का अधिकार होता था, ठीक है, एक तरह से मान लो किसानों का गांव, इस तरह से हम मान के चल सकते हैं। आरक्षित नगर क्या थे, जहां पे आत्मनिर्भर इकाइयां थी, जो लोग थे वो सेल्फ डिपेंडेंट थे, ठीक है, आत्मनिर्भर इकाइयां थी और स्वयं में वो सुरक्षित नगरों के तौर पे जाना जाता था आरक्षित नगर, ठीक है। यहाँ की जो जीवन शैली थी वो व्यक्तिगत थी। व्यक्तिगत मतलब ये नहीं कि वो बढ़ रहा है मैं नहीं बढ़ रहा, मतलब हर एक व्यक्ति अपने आप में टैलेंटेड था और वो जीवन शैली क्या थी, व्यक्तिगत थी, ठीक है, ये माना जाता है। नगर कहते सामंतों से मुक्त, जो सामंत प्रथा थी ना, सामंतवाद, सामंत प्रथा, उनसे ये मुक्त मानी जाती थी, आरक्षित नगरों को मुक्त माना जाता था।
इन नगरों में रहने वाले लोगों द्वारा सत्ता के सापेक्षिक रूप से हस्तगत कर दिया गया। देखो, जो लोग इस नगर में रहते थे उनके पास में ही पावर होती थी, ये यहाँ पे देखा गया। अधीनस्थ नगर जो तीसरा हमारा नगर होता था, ये तीसरे प्रकार के नगर थे। ये नगर राजाओं और राज्य के अधीन होते थे, ठीक है। ये पूरी तरह से एक राजा चुना जाता था, उसके अंडर में ये नगर वर्क करते थे, ठीक है। मुक्त नगर में कोई राजा नहीं होता था, सब अपने आप में ही एक होते थे, ठीक है। पर ये अधीनस्थ नगर के अंदर में हम बात करते तो वहाँ पे एक प्रॉपर एक राजा होता था, एक राज्य होती थी, एक सीमा होती थी कि ये बाउंड्री इस व्यक्ति के अंदर में आती है, ठीक है। फ्लोरेंस और पेरिस इस नगर के नगर थे, मतलब जो फ्लोरेंस आप देख लो, पेरिस देख लो, तो ये इसके एग्जाम्पल के तौर पे बात किया जाता है, जहाँ पर एक राजा का कंट्रोल उस पर होता था, ठीक है। ये एक तरह से व्यापारिक नगरों के तौर पे विकसित किया जाता था इनको कि ये व्यापारिक नगर है। साथ साथ में आर्थिक दृष्टि से समृद्ध होते थे, बहुत ज़्यादा फले फूले आर्थिक दृष्टि से माने जाते थे। ब्रंडल के अनुसार यहाँ पे देखा जाता है कि व्यापारिक, राजनीतिक और धार्मिक आर्थिक नियंत्रण संबंधित प्रकार के शिल्प कार्य क्रियाकलाप बड़े नगरों का लक्षण होते थे। जो इस तरह के अधीनस्थ नगर होते थे ना, जो किसी के अंडर में होते थे, वहां पे ये देखा जाता था व्यापारिक तौर पे बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस करते थे, राजनीतिक तौर पे भी वहां पे बहुत ज़्यादा विकसित होता था, ग्रो करते थे, धार्मिक तौर पर भी आर्थिक नियंत्रण भी राजा के पास होता था और आर्थिक नियंत्रण जो संबंधित कार्यकलाप होते थे उसके ऊपर वो वर्क करते थे। शिल्प मतलब अलग अलग तरह के जो टेक्नीशियन होते थे, मान लो कोई कलाकारी है शिल्प से जुड़ा हुआ, किसी और चीज़ से जुड़ा हुआ, उसकी भी उपलब्धता अधीनस्थ नगरों के अंदर में मिलता था। और ये जो इस तरह के जितने भी लक्षण होते थे वो बड़े नगरों को प्रेजेंट करते थे, बड़े बड़े नगरों को। अब देखो नॉर्मल सी बात है, जहां पर राजा रहता है तो वो नगर ऐसे तो होगा नहीं कि छोटा मोटा गांव जैसा। राजा रह रहा है तो अपनी सुविधा के हिसाब से सारा चीज़ विकसित करेगा। फॉर एग्जाम्पल आज के समय हम दिल्ली को मानकर चलते हैं तो दिल्ली क्या है, भारत की राजधानी है। दिल्ली के अंदर में आओ आपको दुनिया की हर चीज़ मिलेगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि दिल्ली है भाई, ये दिल्ली किसी चीज़ को प्रेजेंट नहीं कर रहा है, पूरे इंडिया को प्रेजेंट कर रहा है। 135 करोड़ लोगों को प्रेजेंट कर रहा है दिल्ली, ठीक है। जब कहीं पे जाता है ना तो ये नहीं कहता कि ये बिहार से, यूपी से, ये बुराड़ी से, ये ये यहाँ से, वो डायरेक्टली कहता है मैं दिल्ली से हूँ। तो दिल्ली क्या है, वो 135 करोड़ लोगों को प्रेजेंट कर रहा है, वो इंडिया को प्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए दिल्ली, ठीक है। तो मतलब क्या एक तरह से बड़े नगर के तौर पर उसको देखा जाता है, ठीक है। उसी तरह से मुंबई हो गया, तो ये क्या आर्थिक हमारी राजधानी है, तो वो बड़े बड़े नगर जो राजधानी होती है ना, पटना देख लो, बिहार की हम बात करें तो बिहार के अंदर में किसी कोई और जिला और पटना जिला की बात करोगे तो दोनों में बहुत डिफरेंस है। पटना मतलब एक अपने आप में ही पॉलिटिकल तौर पर, आर्थिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर, धार्मिक तौर पर बड़ा केंद्र के तौर पे देखा जाता है। किसी और जिले, किसी और कस्बे में कोई घटना घटी, उतना ज़्यादा आपको न्यूज़ में नहीं आएगा, खबर में नहीं आएगा, पर पटना में कुछ घटा तो पूरे न्यूज़ में आएगा, पूरे मीडिया में आएगा, क्योंकि वो वहाँ पे घटना मतलब पूरी तरह से हिलना, कुर्सी का हिलना, ये माना जाता है। समझ में आता है? तो इस तरह से अधीनस्थ नगर माना गया। ब्रेडल के द्वारा ना नॉर्मली यहाँ पे ये चीज़ें बताई गई, ठीक है, कि किस तरह से आ, क्या चीज़ था, क्या कौन कौन से नगर थे। उन्होंने तीन नगरों को मेनली इंडिकेट किया, जिसमें मुक्त नगर, आरक्षित नगर और अधीनस्थ नगर आते हैं, ठीक है। समझ में आता है। आगे हम बात करें तो यहाँ पे मिशेल फूको, हेनरी और एडवर्ड सोजा का कहना है कि नगरीय इकाइयों के निर्माण में सम्मिलित स्थानीय स्थानिक प्रक्रियाओं का विश्लेषण और अध्ययन उनसे मानवीय निर्माताओं के उद्देश्य तथा उनकी पूर्ति सीमा का पता लगाने के लिए किया जा सकता है। अब देखो किस तरह से मानवीय जो निर्माता होते हैं, ठीक है, उनको अध्ययन करना, उनके बारे में स्टडीज़ करना, ठीक है, जो नगरीय इकाई है उनका निर्माण किस तरह से एक एक चीज़ का निर्माण हुआ, उसके संबंधित जो स्थलीय प्रक्रिया है, किस तरह से चीज़ें, उनकी विशेषता है क्या है, उसको जानना, मानवीय निर्माताओं के अध्ययन करना, ठीक है, उनके उद्देश्य जो उनके मोटिव है उसको जानना, उनकी पूर्ति की सीमा का पता लगाना, ये सारा कुछ उसके अंदर में आ जाता है, नगरीकरण के अंदर में आ जाता है। ये यहाँ पे बोला जाता है। किस किस इतिहासकार ने बोला, तो मिशेल फूफे हो गया, हेनरी हो, हेनरी हो गया, हेनरी लेफ्रेब और एडवर्ड सोजा के द्वारा ये बोला गया। ये तीनों इतिहासकार हैं जिन्होंने ये धारणा रखी कि मतलब एक नगरीय प्रक्रिया के अंदर में क्या आता है कि एक नगर इकाई करता क्या है, तो वो स्थानीय प्रक्रियाओं का विश्लेषण करता है, उसका अध्ययन करता है, मानवीय निर्माताओं जो मानव द्वारा निर्मित किया जा रहा है, उस नगर को बनाया जा रहा है, उसके उद्देश्यों की चर्चा करता है कि किस प्रकार का उद्देश्य था, ठीक है, उसकी पूर्ति की सीमा क्या है, उसका पता लगाया जा सके, उसके बारे में वो अध्ययन करता है। टोटल इस तरह से बताया जाता है। मैक्स वेबर ने प्राचीन ग्रीक तथा रोमन नगरों का मुख्यतः उपभोग केंद्रों के तौर पे देखा। जो प्राचीन नगर थे, ठीक है, चाहे ग्रीक की मान मान लो या रोम नगरों की बात कर लो, उनको वो उपभोग केंद्र पे देखा गया, उपभोग केंद्रों के तौर पर। अब देखो यहाँ पर उपभोग केंद्र बोला गया है और ऊपर में मैंने बताया था कि उत्पादक केंद्र के तौर पर, यहाँ पे देखो, यहाँ पे उत्पादन केंद्रों के तौर पर मैंने बताया था मैक्स वेबर ने मध्यकालीन नगरों को उत्पादन केंद्रों के तौर पर बताया, पर जबकि हम जब बात करते हैं ग्रीस और रोम की, ठीक है, तो वहां पे वो बताते हैं कि उपभोग केंद्र। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, तो उत्पादक केंद्र मतलब क्या, जो पैदावार कर रहा है, जो प्रोडक्शन कर रहा है, ठीक है, और जो प्रोड्यूस कर रहा है, प्रोडक्शन कर रहा है, और जो उपभोग केंद्र मतलब जो उसको खा रहा है, जो उसको कंज्यूम कर रहा है, उपभोग कर रहा है, जो उसको खा रहा है। तो प्राचीन ग्रीक और रोम क्या थे कि ऐसे जो नगर थे जो सबसे बड़े उपभोग केंद्रों के तौर पर उस समय सामने आते हैं, ठीक है, समझ में आता है। यूरोपीय मध्यकालीन नगरों को उत्पादन केंद्रों के रूप में देखा गया। जो यूरोप का यूरोपीय मध्यकालीन नगर थे, जो मिडाइवल टाइम पीरियड के नगर थे, उनको उत्पादन नगरों के तौर पे देखा गया, जबकि ग्रीन ग्रीक और रोम नगरों को उपभोग नगरों के तौर पे देखा गया, ठीक है, समझ में आता है, उपभोग केंद्रों के तौर पे देखा गया। पूंजीवादी विकास की प्रक्रिया को विनिमय की प्रक्रिया से जोड़ा गया। जो पूंजीवादी विकास हो रहा था, विकसित हो रहा था, किस तरह से लेन देन किया जा रहा था पूंजीवादी को, एक तरह से विनिमय का माध्यम बना था। विनिमय क्या होता है, तो उसको इंग्लिश में हम कहते हैं बार्टर सिस्टम। विनिमय मतलब क्या कि किसी वस्तु के बदले में कोई दूसरी वस्तु देना। आपको आटे की जरूरत थी, आपने उसको चावल दिया, उसने बदले में आटा दे दिया वजन करके, ठीक है। तो इस तरह की जो प्रक्रिया होती थी जहाँ पे मुद्रा का कोई लेन देन नहीं है, उसको हम विनिमय प्रक्रिया कहते थे। और विनिमय प्रक्रिया भी एक माध्यम बनता है जिससे पूंजीवादी प्रक्रिया का विकास होता है। आप ये कह सकते हो कि पूंजीवादी की प्रक्रिया का विकास करने से विनिमय प्रक्रिया से जुड़ता जा रहा था और विनिमय प्रक्रिया से पूंजीवादी जुड़ता जा रहा था, ये भी यहाँ पे देखा गया। उत्पाद को उत्पाद को एवं व्यापारियों के हितों को राजनीतिक तथा सांस्कृतिक प्राथमिकता प्रदान की गई। ठीक है, जो उत्पादक होते थे, जो उत्पादन करते थे, जो पैदावार करते थे, वो व्यापारी जो होते थे, उनके हितों को राजनीतिक तथा सांस्कृतिक प्राथमिकता दी जाती थी। जो भी उनके हित होते थे, जो उनके भलाई के जो कार्य होते थे, जैसे कि आज के समय देखो भारत के अंदर में क्या है कि बड़े बड़े उद्योगपति हैं, तो उनके हितों को लेकर टैक्स में कई बार रिबीट जाती है, छूट दी जाती है। गवर्नमेंट जब अपना बजट पेश करती है तो उनके लिए अलग अलग तरह से ऑफर लाती है कि आप ये कर सकते हो, अपना बजट सेशन के अंदर में ये चीज़ें कर सकते हो, इस तरह से आप टैक्स भर सकते हो, यहाँ पर टैक्स की जो मात्रा है उसको घटा दी गई, बढ़ा दी गई। तो इस तरीके से उनके हितों की रक्षा करने के लिए, जिससे वो और, और भी ज़्यादा एक्टिव होकर पार्टिसिपेट कर सके इकोनॉमी के अंदर में, इसके कारण से चीज़ें की जाती थी। ठीक है, यहाँ पे ये बताया जाता है। मध्यकालीन पश्चिमी निवासियों की रचना उत्पादकों और व्यापारियों से मिलकर हुई। जो मध्यकालीन पश्चिमी निवासी थे उनकी मेनली जो रचना थी वो उत्पादक और व्यापारियों से मिलकर ही हुई थी। हेनरी पिनेर के द्वारा ये कहा गया कि मध्यकालीन नगरों की स्थापना का श्रेय सामाजिक परिवर्तन को देते हैं। ठीक है, जिस तरह से समाज में धीरे धीरे परिवर्तन होता उसके कारण से ही नगरों का स्थापना हुआ, हेनरी पिनेर का मानना था। व्यापार के बढ़ने के कारण, सब देखो सामाजिक परिवर्तन हो क्यों रहा था, तो व्यापार बढ़ रहे थे इसके कारण से हुआ सामाजिक परिवर्तन। मॉरिस डॉब का मानना था, मॉरिस डॉब का मानना था कि मध्यकालीन नगरों का उत्थान बाजारों के विराम ने सामंतवाद की संरचना पर विघटनकारी प्रभाव डाला। अब जैसे देखो सामंतवाद की जो संरचना था उसके ऊपर में बड़ा नुकसान किया व्यापारों के, जो नगरों के उत्थान ने। ठीक है, व्यापार जब रुक गए, थम से गए, तब उसके कारण से सामंतवाद के ऊपर में विघटनकारी, सामंतवाद को एकदम तरह घिसते हुए पटन पतन की ओर लेते जाते हुए उस तरह का कार्य कर रही थी। ठीक है, बाजारों के विराम ने। ठीक है, समझ में आता है, जहाँ पे बाजार स्थिर हो गए थे, धीरे हो गए थे, उस समय के टाइम पीरियड की हम बात करते हैं। नगरों का उत्थान मतलब क्या, जिस समय पर नगर बहुत तेजी से विकसित हो रहे थे, जब नगर विकसित हो रहे थे तो क्या हुआ, बाजार भी विकसित हो रहे थे। बाजार जब एक समय पर रुक गया था तो सामंतवाद के ऊपर में विघटनकारी प्रभाव देखने के लिए हमें मिलता है। ठीक है, आगे मैं बात करूँ दोस्तों यहाँ पर तो मध्यकालीन भारतीय नगरों के संदर्भ में, इसमें भी क्वेश्चन सेम ही बनकर आता है कि भारतीय नगरों का क्या मानना था, ठीक है, उनका मोटिव क्या था, मोटिव ऑफ कॉन्सेप्ट क्या था, दृष्टिकोण क्या है इतिहासकारों का मध्यकालीन नगर भारतीय नगरों को लेकर, उसके बारे में क्वेश्चन बनकर आता है। तो यहाँ पे मोहम्मद हबीब के द्वारा कहना था कि मोहम्मद गौरी की विजय के पश्चात भारत, उत्तर भारत में श्रम प्रक्रिया में तेजी आई, ये मानना था। अब देखो श्रम प्रक्रिया होती क्या है, जहां पर लेबर वर्क ज़्यादा ज़्यादा काम करती है। तो जब मोहम्मद, यहाँ पे हब, मोहम्मद हबीब कौन था, तो एक बहुत बड़े इतिहासकार के तौर पे देखे गए, जो अंग्रेज, मतलब ये उस मतलब आप ये मान के चलो मोहम्मद हबीब जो थे उन्होंने मोहम्मद गौरी का पूरा इतिहास लिखा। ठीक है, तो मोहम्मद गौरी का जब इतिहास लिख रहे थे तो उन्होंने ये देखा कि मोहम्मद गौरी के विजय के पश्चात जब मोहम्मद गौरी जीत गया, युद्ध को जीत गया। अच्छा, आप यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स के लिए छोड़ना चाहूँगा, मोहम्मद गौरी कौन था और उसका पहला युद्ध किसके साथ हुआ था भारत के अंदर में, आप कमेंट करके बताइए। ठीक है, मैं जानना चाहूँगा कि कितने स्टूडेंट्स को उसके बारे में पता है। तो मोहम्मद गौरी का जब विजय हुआ तो उसके पश्चात उत्तर भारत का जो पूरा एरिया था, नॉर्थ इंडिया का, वो श्रम प्रक्रिया में तेजी आई, जो लेबर वर्क था वो बहुत ज़्यादा बढ़ता चला गया।
नगरीय क्रांति का जन्म हुआ। रीज़न इसका ये था कि धीरे धीरे उनके ना उत्तर भारत के ऊपर में कई बार आक्रमण हुए, धीरे धीरे कब्जा होते जाने लगा और दूसरे जगह से लेबर्स को लाला के वहाँ पे बसाया जाने लगा। उसका रीज़न ये था कि नगरों को विकसित किया जा रहा था, नगरों को बनाया जा रहा था। दिल्ली जैसे नगर जो बने बड़े बड़े नगर थे वो विकसित किए जा रहे थे, उनको दोबारा से बसाया जा रहा था अच्छे तरीके से। तो उसके कारण से क्या होता है, श्रम प्रक्रिया में तेजी आती है और नगर क्रांति का जन्म होता है। मोहम्मद गौरी के सैनिक ने नगरों में प्रवेश कर औद्योगिक क्षेत्र का, औद्योगिक क्षेत्र में निर्मित पदार्थों का उत्पादन कार्य किया। ठीक है, जो मोहम्मद गौरी के सैनिक थे उन्होंने क्या किया, नगरों के अंदर में सबसे पहले एंट्री करते हैं, औद्योगिक क्षेत्र के अंदर में जो निर्मित पदार्थ है उसका उत्पादन करते हैं, उसको बढ़ाते हैं। मतलब एक तरह से उत्पादन करने के लिए सैनिकों का उपयोग किया जाने लगा। आपस में उस टाइम पीरियड में कोई भेदभाव जैसी चीज़ें नहीं थी कि आपस में भेदभाव है। ठीक है, वहाँ पे अलग अलग तरह के लोगों का श्रम योगदान देखने के लिए मिलता है, जिसमें महावत जो हाथी को चलाता है, कसाई, बुनकर, ठीक है, आदि जैसे जो श्रम योगदान थे वो भी नगरों के अंदर में देखा जाने लगा। श्रम योगदान मतलब देखो, अब यहाँ पे श्रम मतलब ये नहीं कि लेबर वर्क ही, अगर किसी को कोई काम आता है वो चीज़ें। अब देखो, आज मैं बिहार का रहने वाला हूँ, नॉर्मल सिंपल सा मेरा जन्म बिहार में हुआ, पटना के अंदर में, पर मैं दिल्ली के अंदर में हूँ, दिल्ली के अंदर में मेरा घर है, मैं यहाँ पे बैठ के पढ़ा रहा हूँ आपको ऑनलाइन यूट्यूब पे। ठीक है, तो यहाँ पे मेरा जो जो श्रम योगदान है वो क्या है, पढ़ाने का है ना, मुझे टेक्निक तो मुझे जो मेरे अंदर स्किल है वो पढ़ाने का है, मैं पढ़ा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, अपना श्रम योगदान दे रहा हूँ। उसी तरीके से बिहार से अलग अलग जगह से अलग अलग व्यक्ति आया हुआ है, कोई यहाँ पे अकाउंटेंट है, कोई यहाँ पे लेबर है, कोई यहाँ पे मिस्त्री है, कोई यहाँ पे ड्राइवर है। तो क्या कर रहा है, अपना जो फील्ड में जो एक्सपर्ट है, ठीक है, उसका वो श्रम योगदान दे रहा है। इस तरह से श्रम में तेजी आई। ठीक है, दिल्ली के अंदर में आप अगर रह रहे हो तो यहाँ पे हर अलग अलग तरह के श्रम योगदान वाले व्यक्ति आपको देखने के लिए मिलेंगे, हर मोहल्ले हर गली के अंदर में। ठीक है, तो इसका रीज़न ये था कि अलग अलग तरह के जो लोग थे वो एक जगह इकट्ठे हो रहे थे। ठीक है, तो इसके कारण से भी नगरों के अंदर में क्रांति आती है। ठीक है, तो महावत जो हाथी को चलाते हैं, कसाई जो गाय भैंस जानवरों को काटते हैं, मुर्गा बकरी जो भी है उनको काटते हैं, बुनकर जो बुनते हैं, वो सारे लोग क्या करते हैं, श्रम में योगदान दे रहे थे। इस्लाम के प्रभाव के कारण इन कार्यों में तुर्की हिस्सेदारी बढ़ गई। जो तुर्की लोग थे, इस्लाम का प्रभाव था, तो कई जगहों पे इस्लामिक लोगों का ही ज़्यादातर इन चीज़ों में हिस्सेदारी थी, तो इसके कारण से ये ये चीज़ें जो कारण थे वो तुर्की हिस्सेदारी बढ़ती चली गई, क्योंकि जितने भी ये लोग आए थे जो बाहर से आक्रमणकारी आए वो सारे तुर्क और अरब देशों से ही आए थे, इसी कारण से इनके हिस्सेदारी बढ़ती चली गई। सामाजिक गतिशीलता बढ़ी, समाज की जो गतिशीलता थी वो गतिशीलता थी वो भी बढ़ती चली गई। सेना के लिए सैनिक, कारखानों के लिए कर्मचारी, शिल्पकार, निजी सेवक, संगीतकार, नृत्य आदि नगरों में बड़ी संख्या में उपलब्ध हो गए। अब देखो, जब नगर का मतलब ही क्या होता है, दिल्ली में रह रहे हैं, दिल्ली मतलब हर चीज़ यहाँ पे उपलब्ध है। ठीक है, सेना के लिए सैनिक उपलब्ध है, अच्छी मात्रा में सैनिक मिल जाएगा, कारखाने मिल जाएंगे, कर्मचारी मिल जाएंगे कारखानों के लिए, शिल्पकार मिल जाएगा जो मूर्तियां बना सके, निजी सेवक मिल जाएगा, नौकर मिल जाएगा, मान लो एक तरह से संगीतकार, डांसर, सिंगर, सब कुछ मिल जाएगा बड़े नगरों के अंदर में। ये उनकी विशेषताएं होती थी। मोहम्मद हबीब द्वारा मध्यकालीन नगरों का श्रम प्रक्रिया में व्यक्त किया गया। जो मोहम्मद हबीब थे उन्होंने बताया कि मध्यकालीन नगरों के अंदर में श्रम प्रक्रिया किस प्रकार का है, किस तरह से श्रम प्रक्रिया वर्क करता है, उसके बारे में यहाँ पे बात की गई।
जिसकी आलोचना इरफान हबीब द्वारा की गई। अब देखो, मोहम्मद हबीब ने श्रम प्रक्रिया को डिफाइन किया कि नग-, मध्यकालीन नगरों के अंदर में श्रम प्रक्रिया है किस प्रकार का, और जिसकी आलोचना इरफान हबीब द्वारा की गई थी। इरफान हबीब ने अनुसार आर्थिक विस्तार का मुख्य कारण कागज, वस्त्र और भवन प्रौद्योगिकी के कारण परिवर्तन और व्यापार का बढ़ावा देना था। ठीक है, यहाँ पे देखो जो मोहम्मद हबीब थे वो श्रम प्रक्रिया को मेन इंपॉर्टेंस मानते थे। ठीक है, श्रम योगदान को मेन रोल मानते थे कि जो नगरों के अंदर में परिवर्तन हो रहा था, नगरों का विकास हो रहा था, वो मान के चलते थे। पर इरफान हबीब का मानना क्या था कि कागज का विस्तार होना, वस्त्रों का विस्तार होना, भवनों प्रौद्योगिकी का विस्तार होना, उसके अंदर में परिवर्तन आना, व्यापार का बढ़ावा देना, ये सब कारण थे किसका, नगरों के विस्तार का, वो ये मानकर चलते थे। मुख्य जो नई भू राजस्व प्रणाली थी, नई भू राजस्व प्रणाली के माध्यम से ग्रामीण अधिशेष के बड़े भाग को हस्तगत करना पड़ा, करना मतलब मान लो जो छोटे बड़े बड़े ग्रामीण क्षेत्र थे वो भू राजस्व प्रणाली के अंतर्गत आने लगे, धीरे धीरे से उनका विकास किया जाने लगा। ठीक है, वो भी धीरे धीरे शहरों के तौर पे बदलते चले गए। बी डी चट्टोपाध्याय के द्वारा और आर चंपक लक्ष्मी के द्वारा भारतीय नगरों का उद्भव को नौवीं शताब्दी के बाद मानते हैं। जो भारतीय नगरों का उद्भव हुआ वो नौवीं शताब्दी के बाद हुआ, ऐसा उनका मानना था। चट्टोपाध्याय के अनुसार माना गया कि उत्तर पश्चिम भारत के नगरों का उद्भव के कारण उत्सर्जित शक्तियां थी, जो मतलब व्यापार से उत्सर्जित शक्तियां थी, उसके कारण से भारतीय नगरों का उद्भव हुआ। जो व्यापार के कारण से जो शक्तियां इकट्ठा हो रही थी, जो बन रही थी, उसके कारण से नगरों का उद्भव हुआ, ये चट्टोपाध्याय का मानना था। आर चंपक लक्ष्मी नौवीं से तेरहवीं शताब्दी में विदेशी व्यापार, विदेशी जो व्यापार होता था उससे प्रेरित होकर चोल राज्य में अनेक नगरों का उद्भव हुआ। जैसे विदेशी व्यापार होता आपस में एक दूसरे से, तो उसके कारण से माना उन्होंने कि चोल साम्राज्य के अंदर में अनेक नगरों का उद्भव हुआ, ये मानना था किनका, तो आर चंपक लक्ष्मी का। ठीक है, आर चंपक लक्ष्मी ये कि इतिहासकार थे, इसका ये मानकर चलना, याद रखना। ठीक है, अधिकांश नगरों का उदय राजनीतिक कारणों से भी हुआ, ये भी माना जाता है, राजनीतिक कारणों से भी इनका उदय हुआ। जैसे दिल्ली ही भारत की राजधानी बनी, तो क्या आपको पता है दिल्ली ही भारत की राजधानी क्यों बनी? कोलकाता थी स्टार्टिंग में भारत की राजधानी, तो दिल्ली को क्यों बनाया गया, क्या रीजन था? तो उसके पीछे भी कई सारे आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, धार्मिक कारण थे। वो अगर आप थोड़ा सा पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। अगर आपको उसके ऊपर में एक वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करना, मैं उसके ऊपर में एक प्रॉपर एक वीडियो बना कर लाऊंगा जिसमें हम बात करेंगे दिल्ली ही भारत की राजधानी क्यों बनी। ठीक है, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं अपना वीडियो एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. और यहाँ पे लास्ट में एक बार और रिक्वेस्ट करूँगा मैं आप सभी स्टूडेंट से, अगर आप हमारी वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपको थोड़ी सी भी अगर लर्निंग मिल रही है हमारे चैनल से, आपको थोड़ा सा भी अगर बेनिफिट मिल रहा है तो इसका हमें भी लाभ दें, हमें भी मोटिवेशन, हमें भी मोटिवेट करें। और The E Nub और नब इन्फो को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे ये भी और आगे बढ़ सके और आपकी हेल्प कर सके। तो friends take care, all the best, bye bye.